Hello viewers, आज इस वीडियो में मैं unboxing करने वाला हूँ Samsung Galaxy S9 Plus मुबाइल का बताने वाला हूँ कि इस मुबाइल में क्या-क्या advantages है, क्या-क्या features है, camera क्या है, battery क्या है इन सभी सीजों के बारे में मैं इस वीडियो में discuss करने वाला हूँ तो बने रही है मेरे साथ इस वीडियो के end तक, ताकि इस मुबाइल के सभी features के बारे में आप जान पाए और इस मुबाइल को खरीडने या ना खरीडने के उपर एक decision ले पाए तो चलिए, without wasting any time, let's get started तो सबसे पहले box को unbox कर लेते हैं, यह है इसका box, तो इसको मैं खोल लेता हूँ stickers हता देता हूँ, और यह मैंने box को खोल लिया, सबसे उपर आपको यह छोटा सा box मिलेगा तो देखते हैं इसके अंदर क्या है, यह मैंने इसको खोल लिया इसके अंदर आपको मिल जाता है एक silicon case जिसका quality average है लेकिन price point of view से इतनी भी अच्छी नहीं है and मिलते हैं ये instructions guidebook जो कि कोई पढ़ता नहीं है तो इसको side कर देता हूँ और ये है main unit mobile इसको मैं सामने का जो cover हो अटा लेता हूँ and पीछे का भी cover में हटा देता हूँ charging adapter जो कि fast charge कर सकता है मतलब बहुत कम समय में आपके mobile को काफी अच्छी charging दे देता है quality काफी अच्छी है ओके देख सकते हैं आप और इसमें मिलता है ये adapter जिसके मलत से आप pin drives वगरा को अपने device के साथ connect कर सकते हो इस device में type C port मिलता है तो इसलिए ये जो adapter है वो काफी useful रहेगा आपके लिए उसके बाद यहाँ पर मिल जाता है ये USB port जिसके मलत से आप अपने device को laptop PC के साथ connect कर सकते हो and device को charge भी कर सकते हो quality काफी अच्छी है बेल quality और यहाँ पर मिल जाता है ये earphone जो एकजी का है इस device में sound quality काफी अच्छी है तो आप music wire को काफी enjoy करेंगे इसमें ये देखिए और इसी के साथ कुछ additional आपको earbuds मिल जाते हैं ये देखिए earbuds तीन चार पेर मिलते हैं इसके अंदर जो कि आप change करके अपने earphone में use कर सकते हो तो overall box के साथ आपको ये सारे चीज़े मिल जाते हैं इस mobile में metal body का use किया गया है जिसके कारण ये mobile को काफी premium look दे रेता है जब भी इस mobile को आप hold करोगे आपको ऐसा feel होगा कि आप एक premium mobile use कर रहे हो इस mobile का thickness है 8.5 mm, width है 73.8 mm और इसका weight है approximately 189 grams पीछे की तरफ इस mobile में आपको दो camera, fingerprint sensor, heart rate monitoring का sensor and flash मिल जाता है इसके अलाबा आपको Samsung का branding पीछे की तरफ देखने को मिल जाता है उपर की तरफ है hybrid SIM slot जहाँ पर आप एक SIM, एक memory card या फिर दो SIM एक साथ use कर सकते हो और मिलता है volume output का point राइट हैं साइड में आपको मिलता है physical power button इसके अलाबा राइट हैं साइड में आपको और कोई physical button दिखाई नहीं देगा नीचे की तरफ आपको देखने को मिलता है speaker, microphone, USB type-C port and audio के लिए 3.5 mm का output देखने को मिल जाता है left hand side में आपको देखने को मिलेगा volume rocker का button and उसके नीचे dedicated big speak का एक physical button आपको देखने को मिल जाता है उपर की तरफ आपको speaker, front camera, notification light और अलग अलग तरह का जो sensors है वो देखने को मिल जाता है अगर display के बारे मैं बात करता हूँ तो इसमें use किया गया है super AMOLED display जिसका aspect ratio है 18.5 is to 9 जो की काफी अच्छी है pixel density है 531 ppi और इसमें Corning Gorilla Glass version 5 का use किया गया है screen to body ratio around 83.99% है और screen size जो यहाँ पर मिलता है वो है 6.2 inches का और आपको तो यह देखके ही पता चल रहा है कि इसका जो display है वो curve display है जो की इस mobile को एक अलग सा look ही दे देता है जो की आपको काफी अच्छी लगेगी screen resolution है 1440 x 2960 pixels यह capacitive touch screens है and multitask का यह support देता है इस mobile के साथ आपको viewing experience काफी pleasant रहेगा क्योंकि इसमें super AMOLED display का use किया गया है plus full HD है और यह जो color portrait करता है वो काफी realistic है तो इसलिए videos बगरा में आप काफी enjoy करने वाले है overall display काफी अच्छा है and display point of view से आप इस mobile को definitely select कर सकते हो बात करते हैं इस mobile के performance के बारे में इस mobile में Samsung Askinos 9 octa core processor का use किया गया है जो की 10 nanometer finfit technology के उपर based है इसमें से चार core जो है उसका speed है 2.7 GHz और बागी चार का speed है 1.7 GHz इसके साथ आपको graphics मिलता है Mali Z72 MP18 जिसके कारण आप high-end graphics वाले जो game से वो भी आप अराम से इस mobile में खेल सकते हो PUBG बगरा आप अराम से इस mobile में खेल सकते हो आपको कोई lagging डिखाई नहीं देगा इस mobile का RAM है 6 GB एन internal memory है 64 GB और आपको available storage around 56 GB के असपास मिल जाता है इसको आप expand कर सकते हो 400 GB तक बड़ इसमें एक drawback है कि इसका जो SIM slot है वो hybrid SIM slot है जिसके गारण आप यहाँ पर एक ही साथ दो SIM यूज़ कर सकते हो या फिर एक SIM और एक memory card यूज़ कर सकते हो यह mobile Android Oreo के साथ आता है लेकिन software अप्ग्रेशन करके आप Android Pie का यूज़ कर सकते हो आप देख सकते हो अभी मैं इस mobile में Android Pie का यूज़ कर रहा हूँ इस mobile के साथ आपको 3500mAh का बैटरी मिल जाता है जो कि एक decent बैटरी है अगर आप normal यूज़ करते हो तो आपको 1.5 डेज का बैटरी वेकप अराम से मिल जाता है लेकिन अगर आप high graphics वाले games केलते हो या फिर net surfing करते हो तो उस case में हो सकता है कि आपको 1 डे से कम आपको बैटरी वेकप मिले अलावाइस ये mobile जो है वो fast charging support करता है wireless charging पर support करता है हाला कि mobile के साथ आपको wireless charging का जो adapter है वो नहीं मिलेगा आपको अलग से purchase करना होगा overall इसका जो बैटरी है वो decent है ये mobile IP68 certified है जिसके मदद से आप 1.5 मीटर पानी के अंदर 30 मिनिट सक इस mobile को आफ रख सकते हो मतलब ये water resistant है उसके बार ये dust proof है अभी बार करते हैं इस mobile के camera के बारे में rear में आपको 2 camera मिल जाता है जो कि 12 megapixel का है जो primary camera है उसमे variable focal length है मतलब उसमें आप 1.5 UV यूज़ कर सकते हो और 2.4 focal length भी यूज़ कर सकते हो और इस feature के कारण ये mobile low light conditions में काफी अच्छी photos ले पाता है front camera के बारे में बात करो तो वो है 8 megapixel का front camera मिल जाता है जिसका focal length है 2.4 दोनों तरफ के camera में आपको OIS मिलता है जिसके कारण आप जब videos बगरा shoot करोगे तो काफी stabilized videos आपको मिल जाएंगे उसका जो rear camera है वो super slow mo shoot कर सकता है जो कि आपके videos को एक additional looks देने में काफी helpful रहता है 60 fps तक shoot कर सकता है 4K में shoot कर सकता है तो इसलिए video capability के बारे में अगर बात करें तो ये mobile काफी अच्छी है इसके अलावा भी अगर आप mobile में देखोगे तो काफी सरा options आपको मिल जाते है sports mode मिलता है, food है, live focus है तो काफी सरा options आपको अलग-अलग मिल जाते है pro mode में आप यहाँ पे focal lens चेंज कर सकते हो ios o चेंज कर सकते हो इसके अलावा इसके camera में आपको AR emoji option मिल जाता है जहाँ पे आप अपने emoji create करके अलग-अलग videos बनाके अपने friends में अपने relatives में आप उसको send कर सकते हो इस mobile के camera के बारे में मैं अलग से video बनाऊँगा जहाँ पे मैं in detail discussion करूँगा कि किस तरह का video ये ले सकता है किस तरह का photography इस mobile के मदद से आप ले सकते हो अगर इस mobile के price के बार में बात करें तो अभी इस mobile में काफी discount है और flip card में आपको ये mobile 35,000 के approach मिल जाएगा असा करता हूँ कि ये video अप लोग को helpful लगी होगी और इस video के मदद से आप जान पाए होंगे कि Samsung Galaxy S9 Plus आपके लिए सही mobile है या नहीं इस mobile को लेके कुछ भी query आपके मन में है तो definitely आप comment box में आप लिख सकते हैं मैं उसको sure reply करूँगा आज के लिए बस इतना ही और मैं मिलता हूँ एक नए video के साथ मेरे अगले एपिसोड में तब तक के लिए गुर्बाई